उदाहरण 13 प्रश्न दिये गए चित्र में यदि BE लंब EC कौण EBC बराबर 40 अंश कौण DAC बराबर 30 अंश है तो X और Y ग्याद कीजिए हल चित्र क्रवां कुन 40 देखिए इसके त्रिभुज EBC में 90 अंश धन 40 अंश धन X बराबर 180 अंश क्योंकि त्रिभुज के तीनों कौण का योग 180 अंश होता है जिसे हम त्रिभुज का कौण योग गुण भी कहते हैं 90 और 40 जोड़ते हैं हम 130 अंश धन X बराबर 180 अंश या X बराबर 180 अंश रिंड 130 अंश यहां से हमें X बराबर प्राप्त होता है 50 अंश समीकरण नंबर समीकरण एक पुनह चित्र में देखे त्रिभुज ADC में आप देख सकते हैं कि कौण ADE बराबर कौण ADE बराबर कौण ADE बराबर कौण ADE का मान Y दिया हुआ है तो Y बराबर कौण DAC का मान दिया हुआ है 30 अंश और कौण ACD का मान हम लिख सकते हैं X दिया हुआ है X का मान हम समीकरण एक से 50 अंश देख सकते हैं इस मान को रखने पर हमें मिलेगा Y बराबर 30 अंश धन 50 अंश या Y बराबर 80 अंश इस तरह से हमें X और Y दोनों के मान मिल गए X का मान प्राप्त हुआ हमें 50 अंश और Y का मान 80 अंश यह हमारे इस प्रेशन का उत्तर है झाप्ट झाफ्ट झाफ्ट कर वाथ